अगर आप नॉर्मल तरीके से अपने क्रेडिट कार्ड से बैंक अकाउंट में पैसे ट्रांसफर करने जाओगे तो आपको दो से तीन प्रतिशत के चार्जेस लग जाएंगे और ये चार्जेस जायज भी है क्योंकि आप अपने क्रेडिट लिमिट को प्रीपेड लिमिट में बदल रहे हो। पर आज की इस वीडियो में मैं आपको ऐसा तरीका बताऊंगा जिससे आप क्रेडिट कार्ड से बैंक अकाउंट में पैसे ट्रांसफर भी कर पाओगे और दो तीन प्रतिशत चार्जेस तो क्या, आप पैसे कमाओगे। तो ये जो तरीका मैं आपको आज बताने जा रहा हूँ वो आपने पहले सुना होगा, लेकिन जो जानकारी इस वीडियो के साथ मैं आपको देने वाला हूँ वो आपने कहीं नहीं सुनी होगी। तो हम लोग बात कर रहे हैं क्रेडिट कार्ड की मदद से अपने घर के किराए को देने का, और वो भी किसी थर्ड पार्टी प्लेटफॉर्म का इस्तेमाल करके, जैसे कि CRED, Red Giraffe, Magic Bricks, Paytm वगैरह। अब इन सारे प्लेटफॉर्म्स के ऊपर आप अपने घर का किराया क्रेडिट कार्ड की मदद से दे सकते हो और मेरा सुझाव तो यही रहेगा कि आप अपने घर का किराया क्रेडिट कार्ड की मदद से ही करें। और मैं आपको समझाता हूं क्यों। देखिए, ज्यादातर जो क्रेडिट कार्ड होते हैं ना, उनमें एक थ्रेशोल्ड लिमिट होती है एक लाख बीस हजार सालाना की वगैरह। तो जैसे आप इस लिमिट को पूरा करोगे, आपका जो वार्षिक शुल्क है कार्ड का वो भी माफ हो जाता है और कई कई केसेस में आपको एक्स्ट्रा रिवॉर्ड्स भी मिल जाते हैं। अगर आप आमतौर पर क्रेडिट कार्ड का इस्तेमाल करते हो तो साल का एक दो लाख रुपए खर्चा करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। पर अगर आप अपने महीने का खर्चा पंद्रह बीस हजार रुपए जो आपका फिक्स खर्चा है वो क्रेडिट कार्ड की मदद से करने लग गए तो आपको काफी ज्यादा फायदा हो जाएगा। और आगे इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा भी कि उस खर्चे से भी आप पांच से छह प्रतिशत का कैशबैक कैसे कमा पाओगे। और हाल ही में हमने देखा है कि आप जब क्रेडिट कार्ड से रेंट ट्रांसफर करते हो तो उसके ऊपर भी एक से दो प्रतिशत फीस लगनी शुरू हो गई है। जैसे कि एसबीआई के जो क्रेडिट कार्ड है उनमें ये फीस लगनी शुरू हो गई है। तो आपको काफी सावधानी से देखना है कि आप जिस भी क्रेडिट कार्ड को इस्तेमाल कर रहे हो उनमें ये फीस लगती है या नहीं। अब ऐसे भी कई सारे कार्ड्स हैं जिनमें ये रेंट ट्रांसफर के चार्जेस आपको नहीं लगते, उल्टा ये कार्ड्स आपको रेंट ट्रांसफर करने पे रिवॉर्ड पॉइंट्स भी देते हैं। तो चलिए देखते हैं कुछ एग्जांपल्स। तो सबसे पहला कार्ड आता है स्टैंक अल्टीमेट क्रेडिट कार्ड। अब इस कार्ड के अंदर आपको तीन पॉइंट तैंतीस प्रतिशत का कैशबैक मिलता है रेंट ट्रांसफर करने के ऊपर, और इसके ऊपर आपको किसी भी तरीके की कैपिंग भी देखने को नहीं मिलती। और जो भी कैशबैक आपको मिलता है वो आप गिफ्ट वाउचर्स के रूप में ले सकते हो। अब अगला आता है बैंक ऑफ बड़ौदा का इटर्निया क्रेडिट कार्ड। इसके अंदर आपको तीन पॉइंट पचहत्तर प्रतिशत का कैशबैक मिल जाता है अगर आप रेंट ट्रांसफर करते हो तो, लेकिन इसके अंदर आपको एक महीने के अंदर बारह सौ पचास रुपए तक का ही कैशबैक मिल सकता है। तो हमें लगता है ये काफी अच्छा लिमिट है और ये आपके तैंतीस हजार रुपए तक के रेंट को कवर कर सकता है। यानी कि अगर आपका रेंट तैंतीस हजार रुपए तक है तो आपको पूरा का पूरा कैशबैक मिल जाएगा। अब अगला है एक्सिस मैग्नस का क्रेडिट कार्ड। इसमें जो रिवॉर्ड स्ट्रक्चर है वो थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है, क्योंकि अगर आप रिवॉर्ड पॉइंट्स को माइल्स में कन्वर्ट करते हो तो आपको चार पॉइंट आठ प्रतिशत का रिवॉर्ड रेट देखने को मिल जाता है। वही अगर आप रिवॉर्ड पॉइंट्स को गिफ्ट वाउचर्स में कन्वर्ट करोगे तो वहां पर आपको सिर्फ एक पॉइंट दो प्रतिशत का रिवॉर्ड रेट देखने को मिल जाता है। अब अगला आता है एक्सिस विस्तारा कार्ड। इसके अंदर आपको फ्लैट तीन प्रतिशत के क्लब विस्तारा पॉइंट्स मिल जाएंगे विथ नो कैपिंग। अब आखिरी ऑप्शन है एच डी एफ सी के इन्फिनिया और एच डी एफ सी का डाइनर्स। तो इन दोनों के अंदर आपको तीन पॉइंट तैंतीस प्रतिशत तक का कैशबैक देखने को मिल जाता है, लेकिन इन दोनों कार्डों के अंदर आपको जो कैपिंग मिलती है वो दो हजार रुपए हर महीने की मिलती है। अब रेंट ट्रांसफर करवाना इतना ट्रिकी हो जाता है क्योंकि क्रेडिट कार्ड्स के अलावा भी प्लेटफॉर्म भी अलग से चार्ज करते हैं। इनके जो चार्जेस होते हैं वो पॉइंट उनचालीस प्रतिशत से दो प्रतिशत के बीच में होते हैं। तो एक अच्छे क्रेडिट कार्ड के साथ आपको यह भी देखना जरूरी है कि किस प्लेटफॉर्म से आप रेंट ट्रांसफर कर रहे हो। तो चलिए तुलना करते हैं अलग अलग प्लेटफॉर्म्स की और उनके चार्जेस की। तो जैसे कि आप लोग देख सकते हो यहाँ पर सबसे कम चार्जेस है रेड जिराफ के और सबसे ज्यादा है पेटीएम और क्रेड के।
अब इनके अलावा भी कुछ प्लेटफॉर्म्स है जो कि आपसे दो प्रतिशत तक का चार्जेस लेते हैं, लेकिन उनको हमने इस टेबल में नहीं लिया है। अब अगर आप इन प्लेटफॉर्म से रेंट ट्रांसफर करते हो तो ये आपको कुछ रिवॉर्ड पॉइंट्स भी देते हैं। तो हमने उन रिवॉर्ड पॉइंट्स की भी तुलना की और हमें ये मिला कि जो रेड जिराफ है उनका रिवॉर्ड पॉइंट सबसे अच्छा है। रेड जिराफ आपको पांच प्रतिशत तक के रिवॉर्ड पॉइंट्स देता है, यानी कि अप टू तीन हजार रुपए हर महीने। एक बात जो मैं आपको बताना चाहूंगा वो ये है कि रेड जिराफ ने या फिर किसी ने भी इस वीडियो को स्पॉन्सर नहीं किया है। ये सब जो मैं आपको बता रहा हूँ वो जितना भी हमारे पास डेटा है उसके आधार पर मैं आपको बता रहा हूँ। अभी तक हमने देखा कि जो बेस्ट क्रेडिट कार्ड है रेंट देने के लिए वो है बैंक ऑफ बड़ौदा का इटर्निया कार्ड, और जो बेस्ट प्लेटफॉर्म है अपना रेंट देने के लिए वो है रेड जिराफ। तो आप रेड जिराफ का इस्तेमाल करके अपने बैंक ऑफ बड़ौदा के इटर्निया क्रेडिट कार्ड से रेंट दे सकते हो। पर अगर आपको याद होगा वीडियो की शुरुआत में मैंने आपको बताया था कि आपको पाँच से छह प्रतिशत का कैशबैक भी मिल सकता है अपने रेंट ट्रांसफर के ऊपर। तो चलिए देखते हो कैसे। तो मान के चलते हैं कि आप बीस हजार रुपए का किराया देते हो। अब क्योंकि आप ये किराया क्रेडिट कार्ड से दे रहे हो ना कि अपने डेबिट कार्ड या सेविंग अकाउंट से, तो आपको एक्स्ट्रा तीस पैंतालीस दिन का इंटरेस्ट मिलेगा उन बीस हजार रुपए के ऊपर। तो चार प्रतिशत के हिसाब से देखें तो आप सड़सठ रुपए कमाओगे उन तीस दिनों के अंदर। उसके बाद अगर आपने पेमेंट क्रेडिट कार्ड से करी थी तो अगर एवरेज भी कोई क्रेडिट कार्ड है तो उसके ऊपर भी आप एक प्रतिशत का कैशबैक कमाओगे। तो दो सौ रुपए तो आपने अपने क्रेडिट कार्ड से कमा लिए। तो टोटल अगर हम लोग देखें तो अभी तक आपने दो सौ सड़सठ रुपए कमा लिए। अब जैसे कि मैंने आपको बताया था कि रेड जिराफ से अगर आप पेमेंट करते हो तो आपको पांच प्रतिशत तक का कैशबैक मिलता है। तो अब आपका जो टोटल फायदा हो जाएगा वो हो जाएगा बारह सौ सड़सठ रुपए का। तो बीस हजार रुपए का अगर आप किराया देते हो तो उसके ऊपर आपको बारह सौ सड़सठ रुपए का फायदा हो जाएगा। हाँ, लेकिन हमें ये नहीं भूलना है कि रेड जिराफ से आप जब भी रेंट ट्रांसफर करोगे तो आपको पॉइंट उनचालीस प्रतिशत प्लस जीएसटी लगेगा। तो सबको माइनस करके मिला के अगर मैं देखूं तो हमें जो कुल फायदा हो रहा है वो है ग्यारह सौ चौहत्तर रुपए का, यानी कि छह प्रतिशत के आसपास। अब इसके अलावा अगर आपके पास कोई अच्छा कार्ड है जैसे कि बैंक ऑफ बड़ौदा का इटर्निया कार्ड वगैरह, तो उसमें आपको अट्ठारह सौ रुपए तक का फायदा हो सकता है, क्योंकि उसका जो रिवॉर्ड रेट है वो नौ प्रतिशत के आसपास है। तो जैसे कि आपने देखा, ये मेथड इस्तेमाल करके आप किसी भी क्रेडिट कार्ड से तीन चार प्रतिशत का कैशबैक आराम से कमा ही लोगे। हाँ, लेकिन अगर आपके पास कोई अच्छा क्रेडिट कार्ड है तब ये कैशबैक जा सकता है नौ प्रतिशत तक। तो अगर आपके पास इससे भी अच्छा कोई तरीका हो तो हमें कमेंट्स में जरूर बताना, और हाँ, वीडियो को लाइक जरूर करना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना।